नमस्तकार दोस्तों स्वाकत है आप सभी का आज के करनेट अफर्स के इस वीडियो में दोस्तों एक देश है जिसका नाम है स्लोवाक किया तो यह जो देश है यह वर्ड के मैप में कहाँ पर चुकि आज का सबसे पहला कोशन हमारा उसी से बना हुआ है तो यहाँ पर यह जो यूरोप की तरफ जाओगे तो यह रहा लाल कलर से जो आपको देश दिख रहा है यह स्लोवाक किया तो यहाँ पर हो सकता है आपका एक्जैक्ट लोकेशन आपको ना याद रख पाओ लेकिन कम से कम इतना याद रख लो कि यह लोकेशन इसकी किस तरफ है यूरोप में महिला राष्टरपती बनी है यहाँ पर यह जो स्लोवाक्या की पहली महिला राष्टरपती बनी है उनका नाम है जुजाना कैपू तोवा नाम याद रख ली ना जुजाना कैपू तोवा इनका नाम है जिनको हाल ही में स्लोवाक्या की पहली महिला प्रेसिडेंट बनाए गया है चुकि यहां पर देखो वैसे तो यह कुस्चन इंपोर्टेंट इस पर जिसे है क्योंकि यहां पर किसी महीला को सबसे पहली बार प्रेसिडेंट बनाए गया है तो आई होप आपको याद हो गया होगा नाम एक बार से दिखलो मैं लिख के भी दिखा दिता हूं आपको लंबे समय तक याद रहे जुजाना ठीक है दूसरा यह कैपू तोवा ना याद रखिए केवल जुजाना याद रखिए जुजाना को स्लोवाकिया की पहली महीला राष्ट्रपती के रूप में पॉइंट किया गया है यहां पर जुजाना जी का आपको फोटो भी दि पहुच गई है अब यहां पर आपको स्लोवाकिया मैंने दिखा दिया है दो चीजे और समस्लोवाकिया की जो कैपिटल है वह बरास बरास तीस लावा यहां की कैपिटल हो जाएगी और यहां पर इसकी जो मुद्रा है वह यूरो चिक है आगे चलते हैं मोस्ट अच्छा लगता हो तो जितने भी आपके दोस्ते हैं वाट्साइब ट्वीटर फेस्बुक टेलीग्रम हर जगे वीडियो को सेर करना आप और हम सभी लोगों की जिम्मेदारी है ठीक है अब यहां पर देखो यह कुशन मना है कि हाल ही में एक अप्रेल 2019 को किस दे किस बैंक अप्रेल 2019 को अपना कौन सा इस्तापना दिवस मना रही है तो आंसर क्या लिग दोगे तुरंत आंसर आना चाहिए अपके मन में 84 इस बार इस्तापना दिवस मना रही है तो यहां पर आपको अरभी आई का फोटो देख लो तो आपको और अच्छे से किलियर हो जाएगा साथी साथ में यहां पर कुछ और चीज़ें जानते हैं आरभी आई की जो इस्तापना हुए वो हुई थी एक अप्र जर्कन यंग कमीसन जिसकी सिफारिस के वैसेस पर इस बैंक का सुरवाद किया गया था उसके लाबा इस समय आरभी के जो हंका नाम सकति कांथ दास कौन है सकति कांथ दास आरभी आघी गवर्नर है और RBI के जो डिपटी गवर्नर यानि कि उप गवर्नर उनकी संख्या होती है चार और कौन-कौन से लोग डिपटी गवर्नर है ये चीज़ इंटर्विव में पूछ ली जाती है कि किनी दो डिपटी गवर्नर के नाम बता हो तो यहां पर नीचे से देखते हैं मह पर इसको मन में अपने दोहरा कर याद कर लेना यहीं के यहीं पर बात के लिए मत रखा करो जो करना है आज करो कल के लिए कुछ मत रखो आगे चलते हैं अगले कुशन की तरफ इसके लाब एक चीज़ और यहां पर लिखी है कि मनमौन सिंग जो है वो एक मात रहसे प्रद बनाओगे कि आपका कुछ पूरे दिन में पढ़ाई हो नहों मौर्णिंग में सुबह 5 बजे उड़कर आपको करन्ट फर्स का ये वीडियो हर हाल में देखना ही है तो यहां पर देखो करन्ट फर्स का अगला कोशन क्या बना है करन्ट फर्स 2019 का अगला कोशन है कि हाल ही मे Miami Open में फाइनल मुकाबले में किसने John Isner को हरा कर खिताब जीत लिया है तो यहां पर John Isner को हरा कर Miami Open जीतने वले खिलारी का नाम है Roger Federer और ऑप्षण डी यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा रोजर फेडरर जो है उन्होंने वियामी ओपन को जीत लिया है अब यह रोजर फेडरर अभी रिसेंट में न्यूस में थे आपको याद होगा मैंने कोशन कर वाई था कोशन यह था कि अभी एक रिसेंट में रोजर फे क्लिया तो 101 वह खिताब इनका सिंगल्स का हो गया तो यह किस ने जीता है रोजर फेडरर ने ठीक है तो यहां पर करेंट अफर्स 2019 के अगले कुशन में हाल ही में किस इंटरनेसल संगठन ने माइंड दगैप स्टेट ओफ इंप्लॉइमेंट नामक रिपोर्ट जारी करी है रिपोर्ट का नाम देखना mind the gap state of employment नामक रिपोर्ट जो है इसको आउक्समेन नामक ऑर्गन जेसन ने लौंज किया है किस ने किया है आउक्समेन इसका यह राइड अंसर हो जाएगा इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि जो भारती इस्रम बाजार है उसमें गुडवक्ता यह तो नौकरी की कमी है यानि कि अच्छी नौकरियों की उपलबदता ज्यादा नहीं है साथी साथ में मजदूरी दर्ज होती है में उसमें असमानता जो है वो बहुत ही आम बात है यानि कि ज्यादा काम करबा लिया जाएगा और पैसा कम दिया जाएगा या फिर जादा जैसे बहुत सारे बच्चे जादा क्वालिफिकेशन रखते हैं लेकिन उनकी नौक्रिया जो है वो छोटी लगती है तो यह जो असमानता है इस रिपोर्ट में यह चीजे सामने आई हैं आला कि हम लोग तो यह चीज बहुत पहले से ही जानते हैं इसके लिए बाद दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि डेली बेसेस पर यह जो करन्ट अफर्स का पीडिएफ है इसको भी डाउनलोड कर लिया गरो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से या फिर मेरे टेली गरम चैनल जिसका नाम है टार्गेट इस्टरी है कि वहां पर जाइन हो जाओगे तो आपको डेली बेसेस का पीडियो वहां पर मिल जाएगा निनलिकित में से किस देश ने हाल ही में सुल्तान अजलान सहा कप टूर्णामेंट जीत लिया है तो वैसे तो भारत इसमें लगबग हर बार जीत लेता है और इस बार भी भारत फाइनल तक प हाई और दच्षड कोरिया के बीच में हुआ था लेकिन अजलान सहा कप जो है वो दच्षड कोरिया ने जीत लिया और इसके पीछे भी बड़ी अजीब सी खानी है मतलब भारत और दच्षड कोरिया बढाबरी पर चल रहे थें लेकिन यहां पर पैनल्टी सूट आउठ मे कभी कभी कोशन SSC में पूछ लिया जाता है या वेलवे में भी पूछा जा सकता है कि जो अजलान सा कप है ये किस केल से सम्मंदित है तो ये होकी से सम्मंदित है तो option देखकर होकी पर टिक कर देना यहां पर आपको final मुकाबले के एक फोटो भी आपको दिखा देते हैं चीक यह दिया गया है एक टीचर है जिनका नाम है मनु गुलाटी मनु गुलाटी को दिया गया है और क्यों दिया गया है यह जो मार्था फेलर पुरस्कार है यह दिया गया है उनके जो महिला ससक्तिकरन को लेकर उन्होंने काम किया है या फिर लैंगिक समानता को लेकर उन्हों पाकिस्तानने निन्ड लिखित में से किसे हाल ही में नया विदेश सत्रव बनाए के है जब से पल्व alignment पर ऑटेक हुआ है पाकिस्तानने जितने भी नय appointment हो रहे हैं वो भी gk करूशन बनाए即से पहले नहीं बनते थेगर इस इस से पहले नहीं बनते थे खक है लेकिन अगर कहीं पूछा जाए तो आप इसको सई कर दोगे हाल ही में देना बैंक विजिया बैंक का किस बैंक में विले हुआ है बहुत दिनों से यह जीज चल लग तक तो याद हो जाना चाहिए ना कि देना बैंक और विजिया देश का तीसरा सबसे बड़ा बैंक बन जाएगा तो जो लोग बैंक अब बरोदा में उन लोगों के लिए खुसी की बात है कि तीनों बैंकों को मर्ज करके अब एक बैंक बना दिया गया है आपर इस तरीके से बैंक अब बरोदा इंडिया का तीसरा सबसे बड़ा बैंक हो बहुत न्यूस भी हैं, इसके MD और CEO का नाम जरूर याद रखना, PS. जैकुमार, ये जरूर पूछा जाएगा, ये इसके MD और CEO है, और बुख्याले की बात करी जाए, तो इसका जो मुख्याला है, वो है बरोदरा में, अप्रेल के करेंट अफैस के अगले कुशन में चलते हैं, इसरो ने हाल ही में PSLV C45 से DRDO के किस सैटलाइट सहीट, 28 नैनो सैटलाइट को सफलता पूरवक लाँच किया है, एक चीज़ यहाँ पर समझना, इसरो ने अपना सैटलाइट तो लाँच किया है, 28 जो है, बिदेशी देशों के सैटलाइट भी लाँच किये हैं, तो यह बहुत बड़ी चीज़ अब्सर्व करने कि भारत आज की रिट में उस पोजीशन पर पहुँच गया है, कि वो दूसरे देशों के सैटलाइट को भी लाँच करने लगा है, तो यह किया गया है भारत के सैटलाइट इमी सैट को, ठीक है, इमी सैट को और किस करियर के द्वारा किया गया है, PSLV C-45 ने इस सैटलाइट को यहाँ पर अच्छे ते परच्छेपित किया है, अब यह चीज कहां से किया गया है, यह भी कोशन बनता है, तो आंदर प्रदेश के स्री हरी कोटा इस्टेट सतीज दवन स्पेस से से इसको सुबह साड़े नौ के असपास में लाँच किया गया है, साथी साथ में अलग-अलग न्यूस पेपर में इसको ब्रेकिंग न्यूस भी बनाया गया था, तो यहाँ पर आप देख रहेंगे तो थोड़ा सा और आपको अच्छा लगेगा, इस उपलब्दी को देख कर भी और एक्जाम के पॉइंट अफ यू से भी कोशन इंपॉटन होता है, कराइट अफर्स के अगले कोशन में, हादसे और आप हुद्री नामक आत्मकता की लेखिका का क्या नाम है जिनका हाली में निदन हो गया था, तो उनका नाम है रमडी का गुपता, जिनोंने हादसे और आप हुद्री नामकी आत्मकता लिखी थी, जिनका हाली में निदन हो गया है, तो यहाँ पर रमडी का गुपता इसका राइट अंसर हो जाएगा, रमडी का गुपता, ठीक है, तो यह इसका राइट अंसर हो जाएगा, इसी तरीके से अपरेल की करेंट अफर्स को डेली बेसिस पर आप पढ़ते रहेंगे, आप जल्दी से क्विज के अंसर भी दे दीजिए, हाल ही में सबसे ज़्यादा 4G अवेलिबिल्टी रिपोर्ट में, किस सहर का नाम नंबर वन पर आया है, भारत की एक सिप्याड कंपनी GRSE, कितने यूटूब पोतों के निर्मार के साथ भारत की पहली सिप्याड कंपनी बन गई है, मलेरिया जैसे घातक रोगों का पता लगाने के लिए, किस आयाइटी ने एक नया डिवाइस बनाया है, तीनो कोशन का अंसाल जल्दी से दे देना, अप्रेल महिने से एक आदत सी बना लोगी, डेली आपको मौर्णिंग में 5 बजे उठकर करेंट अफर्स का ये वीडियो देखना ही है, करेंट अफर्स 2019 आपको ऐसे ही मैं तयार कराता रहूँगा, और करेंट अफर्स 2019 के मोस्ट इंपोर्टन जितने भी कोशन है, वो सब आपको मिलेंगे यहाँ पर पीडियोप के साथ में, तो टेली ग्राम चैनल को जोईन जरूर कर लेना, वहाँ पर आपको सभी का पीडियोप भी मिलता रहेगा,